जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 5 अक्टूबर और 6 अक्टूबर के कुम्भ राशिफल के बारे में। ये दो दिन कुम्भ राशि के लोगों के लिए कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रह नक्षत्रों की स्थिति कैसी होगी, क्या शुभ योग बनेंगे और उनका प्रभाव आपकी दिनचर्या पर कैसा होगा, शिक्षा पर, स्वास्थ्य पर, प्रेम जीवन, पारिवारिक जीवन, नौकरी, व्यापार, दुकान, हर चीज़ के बारे में जानेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन है, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। चलिए जान लेते हैं इन दो दिनों में क्या तिथि है, नक्षत्र है, क्या योग है। 5 अक्टूबर की बात करें तो ये कृष्ण पक्ष की तृतीय तिथि है। भरणी नक्षत्र इस दिन होगा, वज्र नाम का योग बनेगा और सिद्ध नाम का योग बनेगा। सोमवार का दिन है। चंद्रमा शाम नौ बजकर बयालीस मिनट तक मेष राशि में रहेंगे, उसके बाद वृषभ राशि में आ जाएंगे। सूर्य कन्या राशि में चल रहे हैं, हस्त नक्षत्र में। इस दिन के अभिजीत मुहूर्त की बात करें, शुभ मुहूर्त, तो वो सुबह ग्यारह बजकर छियालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर तैंतीस मिनट तक है। पाँच छः अक्टूबर, छः अक्टूबर का दिन कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि है, जिसको विनायक चतुर्थी भी कहा जाता है। कृतिका नक्षत्र होगा, सिद्धि नाम का योग है, मंगलवार का दिन है, चंद्रमा वृषभ राशि में है और पूरा दिन सर्वार्थ सिद्धि योग बनेगा। इस दिन का अभिजीत मुहूर्त सुबह ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर बत्तीस मिनट तक है। तो ये थे इन दो दिनों के पंचांग, यानी ग्रहों की स्थिति, और ये राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है। चंद्रमा की स्थिति दोनों ही दिन दो भावों में है, मेष राशि में और वृषभ राशि में, यानी आपके तीसरे भाव में और आपके चौथे भाव में। तो दोनों ही दिन जो है, जो परिवर्तन है वो जरूर होंगे। इसके अलावा सिद्धि योग बन रहा है, सर्वार्थ सिद्धि योग भी इस समय बना हुआ है, जो काफ़ी महत्वपूर्ण योग माना जाता है। विनायक चतुर्थी भी है, गणेश चतुर्थी, संकटी चतुर्थी इसको बोलते हैं, संकट हरने वाली, तो बहुत अच्छा संयोग है और इस संकटी चतुर्थी के दिन सर्वार्थ सिद्धि योग बन रहा है, ये काफ़ी अच्छा है। तो ये जो समय है ये आपके लिए किस तरह से होगा, चलिए जानते हैं। 5 अक्टूबर चंद्रमा तृतीय भाव में है, आपकी ऊर्जा को बढ़ाने वाले रहेंगे। 5 अक्टूबर को आपके माता के भाव में चंद्रमा होंगे, परिवार के सुख के भाव में चंद्रमा होंगे। इस समय आप अपने परिवार, अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा वक्त बिता पाएंगे और किसी काम में उनकी मदद आपको मिलेगी, जिसके लिए आप उनका आभार भी प्रकट करेंगे, क्योंकि उनके सहयोग से आपका काम पूरा होगा। इसके द्वारा आप इस बात का भी उन्हें विश्वास दिलाएंगे कि आप हमेशा उनकी मदद के लिए तैयार रहेंगे।
आपको परिवार के अलावा अगर किसी को आपकी मदद की ज़रूरत है तो देखिए पीछे बिल्कुल ना हटे। अगर आप किसी की मदद कर सकते हैं तो ज़रूर करें। इस दौरान आप अप, अपनी प्रबंधन कला से आपको अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने की पूरी कोशिश करनी चाहिए। हालांकि ये आपको निर्धारित करने होंगे और उस दिशा में काम करने होंगे। अगर आप एक व्यवसाय करते हैं तो अपने व्यवसाय में अपने उत्पाद को बढ़ाने का कार्य आप करेंगे और उसके परिणाम आपके हक में होंगे, आपके लिए अच्छे रहेंगे। आपको लगेगा कि आपके जो संपर्क हैं वो काम नहीं आ रहे हैं। आपको ऐसी प्रतीत होगा कि आप जो दिन है वो आपके पक्ष में नहीं चल रहा है। घरेलू बाजार की बजाय विदेशी बाजार पर ध्यान केंद्रित आपको करना होगा ताकि वहाँ से अच्छे संकेत आपके लिए बन सके। वैसे भी विदेश से लाभ के आपके लिए बहुत अच्छे संकेत बन रहे हैं, किसी भी तरह से अगर आप जुड़े हुए हैं। इस समय अपना ध्यान आप अपने ग्राहकों पर केंद्रित करेंगे। जो डेली इनकम वाले लोग हैं उनके लिए जो समय है अपने दिन पर अप, अपने जो ग्राहक हैं उन पर ध्यान केंद्रित करने का होगा। किस तरह से आप उनको अटेंड करते हैं, किस तरह से आप कुछ स्पेशल ऑफर दे सकते हैं, तो उससे क्या होगा, आपके जो ग्राहक हैं वो बढ़ेंगे भी, अट्रैक्ट भी होंगे और आपकी सेल भी बढ़ेगी। घर परिवार में कुछ धर्म कर्म के कार्य का योग बना हुआ है। इस दौरान कुछ धर्म कर्म के कार्य होंगे। आपकी माता का सपोर्ट इस दौरान आपके लिए रहेगा और माता की सेहत का थोड़ा ध्यान ज़रूर रखना है। सो थोड़ी स्वास्थ्य संबंधी परेशानी देखने को मिल सकती है, बाकी उनका सपोर्ट आपके लिए होगा और माता की तरफ से कुछ लाभ की उम्मीदें भी बनती हुई दिखाई दे रही हैं। परिवार दोनों ही दिन बहुत सपोर्टिव आपके लिए रहेगा, यानी आपको जो खुशी अनुभव होगी, खुशी जो महसूस होगी वो अपने परिवार की तरफ से होगी। संतान की बात करें तो अगर आपकी संतान विवाह योग्य है तो बहुत अच्छे योग हैं। इस दौरान कुछ विवाह के प्रस्ताव मिल सकते हैं और इन प्रस्तावों पर आपको ज़रूर ध्यान देना है। तो बहुत अच्छे योग बने हुए हैं कि अगर इन दिनों में आपके लिए विवाह के प्रस्ताव आते हैं जाते हैं तो उम्मीद है कि वो पक्का हो सकता है। तो ये काफ़ी अच्छा है। एजुकेशन की बात की जाए तो एजुकेशन के फील्ड में जो 5 अक्टूबर का दिन है ये अच्छा रहेगा। आप काफ़ी जोशीले होंगे, काफ़ी ऊर्जावान होंगे और अपनी ऊर्जा को सही दिशा में आप लगाएंगे। पाँच अक्टूबर छः अक्टूबर के दिन चंद्रमा राशि बदलकर चौथे भाव में आ जाएंगे, तो यहाँ आपके लिए मेहनत ज़्यादा बढ़ सकती है। आपको ज़्यादा मेहनत करनी होगी। आलस आ सकता है, आलस को दूर करना होगा क्योंकि आलस आपके काम को पीछे करने की जड़ है। इसीलिए आलस को त्याग कर अपनी पढ़ाई पर ध्यान देना है, अपनी पढ़ाई पर केंद्रित करना है। तो समय जो है ये अच्छा रहेगा। सारा दिन आप काफ़ी व्यस्त भी रहने वाले हैं।
जो नौकरी करने वाले लोग हैं उनके लिए समय अनुकूल बना हुआ है। आपके जो नौकरी करने वाले लोग हैं ऑफिस में माहौल काफ़ी अच्छा होगा। अपने सहयोगियों के साथ अच्छे अच्छे से आप पेश भी आएंगे और उनका जो स्वभाव है वो भी आपके लिए अच्छा रहेगा। तो ये समय काफ़ी अच्छे से आपका व्यतीत होने वाला है। इस दौरान आपके भाई बहनों की सलाह आपके बेहद काम आ सकती है। आपके भाई बहन आपके कार्य से जुड़े कोई ऐसी सलाह दे सकते हैं, सलाह मशवरा आपको दे सकते हैं जो बेहद काम आ सकती है। तो उनकी बातों को ध्यान से सुने, ध्यान से समझें और उनके सहयोग से लाभ की उम्मीदें बनी हुई हैं, लाभ के योग बने हुए हैं। हालांकि इस दौरान देखिए कुंभ राशि के लोगों के लिए जो समय है वो काफ़ी अच्छा चल रहा है। जो ग्रहों की ओवरऑल स्थिति है वो काफ़ी अच्छी बनी हुई है और आने वाला समय भी आपके लिए कई सारे अनुकूल आपके जीवन में परिवर्तन लेकर आने वाला है, जिसकी नींव आपको खुद रखनी है। नींव आपको रखनी है यानी मेहनत आपको करनी है। जिस काम से आप जुड़े हैं बस उस पर ध्यान केंद्रित करके आपको चलते रहना है, फिर आपको कोई पीछे नहीं कर सकता। आप दिन प्रतिदिन अपनी महत्वाकांक्षाओं की तरफ, अपनी महत्वाकांक्षाओं को पूरा करने की तरफ आप बढ़ते जाएंगे। इसीलिए ये नींव आपको रखकर तैयार रहना है, आलस को त्याग कर काम करना शुरू करना है। प्रेम जीवन, पारिवारिक जीवन, दाम्पत्य जीवन की बात करें तो प्रेम जीवन बहुत शानदार रहेगा। प्रेम की अनूठी अभिव्यक्ति से आप अवगत होंगे। मन में उठ रहे जो विचार हैं उनको व्यक्त आप कर पाएंगे, जिससे काफ़ी हल्कापन महसूस होगा। अपने प्रेमी से अपने दिल की बातें बोल पाएंगे। और अगर दाम्पत्य जीवन की बात करें तो दाम्पत्य जीवन के लिए भी जो समय है काफ़ी अनुकूल रहेगा। आपका जीवन साथी अगर वर्किंग है तो उनके लिए बहुत अच्छे ये योग बनेंगे लाभ के। इन दो दिनों में आप देखेंगे उनके लिए जो लाभ की उम्मीदें हैं वो बढ़ जाएंगे। एक दूसरे का सपोर्ट आप करेंगे, एक दूसरे की मदद करेंगे, एक दूसरे के सहयोग से दोनों आप कामयाब होंगे। स्वास्थ्य की दृष्टि से ये समय देखा जाए, स्वास्थ्य का ज़रूर ध्यान रखें। स्वास्थ्य का भी आपको वाहन चलाते समय सावधानी रखनी है। देखिए, आप अगर इस दौरान कुछ यात्रा करते हैं तो यात्रा करते समय पूरी सावधानी आप बरतें। बाद में पछताने से अच्छा होता है कि आप पहले से सतर्क रहें। जब भी यातायात, जब आप वाहन चलाते हैं तो यातायात के सभी नियमों का पालन करें, सतर्क होकर काम करें। वो आग से संबंधित काम करते हैं तो भी, बिजली से संबंधित काम करते हैं तो भी, तो इन सभी चीज़ों से आपको सावधानी रखनी होगी। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।